नमस्कार दोस्तों, आज हम चर्चा करने वाले हैं SSL के बारे में बहुत महत्वपूर्ण जानकारी जिसको आप फिक्स कर सकते हैं इमीडिएटली। कई बार आपने देखा होगा जो ये लॉक पैड होता है, लॉक पैड में पहले ग्रीन होता था, किसी किसी में ग्रीन दिखाता है, लेकिन अब इस समय तो ऐसा कुछ नहीं दिखाता है। उसमें कहीं कहीं SSL होने के बावजूद आपका नो सिक्योर दिखाता है। तो ये प्रॉब्लम कैसे फिक्स किया जाए इसके बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे वर्क क्यों नहीं कर रहा बल्कि यहाँ पे वर्क कर रहा है, ये कई लोगों का क्वेश्चन है जो कि ये बार बार पूछते हैं। तो चलिए wordpress में कैसे सिंपली से इसको हम एग्जैक्ट क्लियर कर सकते हैं इसके बारे में चर्चा कर लेते हैं। जैसे हम होम पेज पे गए तो यहाँ पे हमारा तो SSL प्रॉपरली एकदम वर्क कर रहा है, लेकिन अगर हम किसी पेज पे, इस पेज पे हम देख रहे हैं कि हमारा SSL वर्क नहीं कर रहा है, तो हम कैसे इसको फिक्स करें। तो सबसे पहले आप जहाँ पे नहीं वर्क कर रहा है पहले उसको इंस्पेक्ट करने के लिए एक वेबसाइट है वाई नो लॉक पैड, इस इस पे जाइए why no lock pad dot com पे और वहाँ पे अपना यूआरएल इंसर्ट कर दीजिए। यूआरएल जैसे इंसर्ट करें आप टेस्ट पेज करिए, फाइव स्टेप स्टेप में ये आपका काम प्रोसीड कर देगा। आपको जस्ट वेट करना है। आपके सामने रिजल्ट आ गया और रिजल्ट को आप इंस्पेक्ट करिए। यहाँ पे देखिए मिक्स्ड मिक्स कंटेंट में यहाँ पे जब नीचे देखेंगे तो आपके पास तीन ऐसे एरर आए हैं जिसकी वजह से आपको SSL में एरर आ रही। पहली चीज़ तो जो आपने ऐड लगाया हुआ है वहाँ पे ये देखिए यहाँ पे HTTP है और जो कि HTTPS होना चाहिए, यहाँ HTTP है, यहाँ पे HTTPS होना चाहिए, यहाँ HTTP है और यहाँ पे HTTPS होना चाहिए। इसकी वजह से ये एरर शो हो रहा है। ऐसे ही आपके एरर शो होते हैं। दूसरा आपको चेक करने का तरीका मैं बता दे रहा हूँ जो कि आप मैनुअली कर सकते हैं और कंट्रोल यू इंसर्ट करिए, कंट्रोल यू करेंगे सारे कोड्स दिख जाएंगे, कंट्रोल एफ करिए और यहाँ पे एच टी टी आपको कैपिटल में करिए या स्मॉल में करिए HTTP और उसके बाद सेमी कॉलन के बाद डबल स्लैश लगाना है। अब यहाँ पे HTTP नहीं HTTPS सर्च करना नहीं है, HTTP सर्च करना है। तो जहाँ पे HTTP दिख रहा है वहाँ पे एक एरर है। यहाँ पे देखिए, ये देखिए यहाँ इसकी वजह से भी नहीं आ सकता, इसकी वजह से भी नहीं आ सकता। तो ये सारे एरर जो हैं वो आपके लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप ये चेक कर सकते हैं कि जो HTTP आपने इंसर्ट किया है, URL हो या फिर कोई इमेज हो, इसकी वजह से यहाँ पे नहीं दिख रहा है। तो आपको यहाँ पे HTTPS करना है। तो इसको फिक्स करने के लिए अब इतना तो कॉम्प्लिकेटेड हो गया है, तो अगर यहाँ से तो फिक्स करना मुश्किल हो जाता है क्योंकि ये तो कॉम्प्लिकेटेड दिखने लगा। तो यहाँ से मत करिए, अगर आप वेबसाइट स्टार्ट कर रहे हैं तो वहाँ से कर सकते हैं। ये मेनली प्रॉब्लम होता है जब आप वेबसाइट इंस्टॉल करते हैं तो आपका SSL नहीं रहता है, बाद में SSL करते हैं और उसके पहले आपने अपनी वेबसाइट काफ़ी बना लिया है, तो ये आपको सामान्यतः ये प्रॉब्लम दिखती है। तो इसके दो मेथड हैं, दोनों को हमने हम बताने चल रहे हैं कैसे आप फिक्स कर सकते हैं। तो चलिए हम बताते हैं।
तो आपको अपना wordpress आपको लॉगिन करना है। wordpress लॉगिन करने के बाद आप देखिए कि वो जो आपका कोड दिख रहा है वो कौन सा कोड है, इतनी तो जानकारी होनी चाहिए। तो यहाँ पे देखिए मीडिया डॉट भी कमीशन का एक है, ये भी कमीशन का है जो कि यहाँ पे एरर दिख रहा है, इसको हमें ढूंढना है। तो ये तो ये हम ऊपर देख रहे हैं, हमें तो ऐसा कुछ दिखा नहीं, ऐसी कोई चीज़ तो दिखी नहीं। तो हमारे ये विजिट एरिया में है, क्योंकि ये वेबसाइट अगर मैं यूज़ कर रहा हूँ तो मुझे आइडिया है, आप यूज़ करेंगे तो आपको भी आइडिया रहेगा हमने कहाँ पे कौन सा कोड लगाया है। तो यहाँ पे जैसे ही हम चलते हैं तो ये मैक्सिमम प्रॉब्लम क्या होती है, जब आप एफिलिएट यूज़ करते हैं और वो भी मैनुअली तरीके से, तो आपको क्या होता है, कभी-कभी हो सकता है वहाँ से जो आपने कोड लिया हुआ है वो SSL supported कोड ना हो, तो वहाँ से ये एरर्स आ सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे देखिए, यहाँ पे जैसे ही मैं करता हूँ तो यहाँ पे HTTP और फिर यहाँ पे HTTPS कर देता हूँ, यहाँ पे भी HTTP है तो HTTPS कर देता हूँ। यही वो कोड है जो कि HTTP था और हमें HTTPS करना है। तो ये हमारे पास दो हो गए और उसके बाद में एक और है, तीन है। तो तीन दिख रहा था, तीन हमने सेव कर लिया। सेव करने के बाद अब देखिए फिर से हम इस पेज को रिफ्रेश करते हैं, हमारा काम हुआ कि नहीं। तो आप देखेंगे ये देखिए आपका लॉक पैड बन गया, लॉक पैड बन गया, यानी आपका काम कंप्लीट हो गया। तो कितनी आसानी से हमने बता दिया कि कैसे आप फिक्स कर सकते हो। और अगर आपको कई जगह प्रॉब्लम है, आप इंस्पेक्ट ही नहीं कर पा रहे हो, तो प्लगइन सबसे अच्छा ऑप्शन है। ऐड प्लगइन में जाइए और यहाँ पे टाइप करिए SSL। तो SSL टाइप करिए या रियली सिंपल SSL का टाइप करिए। तो यहाँ पे जैसे ही SSL टाइप करेंगे तो पहला जो प्लगइन आएगा उसका नाम है रियली SSL। तो रियली सिंपल SSL, इसको क्या करना है, आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करके क्या करना है, आपको एक्टिवेट कर लेना है। इसके पहले हम चलते हैं, हम अपने और किसी पेज पे देखते हैं ये एरर दिख रहा है कि नहीं। अगर हम डीबी पे चलें तो डीबी पे आप देखोगे कि यहाँ पे आपको ये एरर्स दिख रहा है। तो इस एरर्स को आपको जाहिर सी बात है इसमें भी प्रॉब्लम होगी कहीं पे SSL का। तो यहाँ पे हमें पता है कि यहाँ पे एक ज्वाइन बटन होगा या कुछ भी होगा, वहाँ पे हमने SSL नहीं इंसर्ट किया था, यहाँ पे एफिलिएट लिंक था का था। तो इस तरीके से आप देख सकते हो। तो इसको हमें करना है एक्टिवेट। एक्टिवेट करने के बाद प्लगइन एक्टिवेट हो गई। प्लगइन एक्टिवेट होने के बाद इस पे क्लिक कर देना है गो अहेड एक्टिव SSL। तो इसको ही जैसे ही करेंगे आपका सारा रीडायरेक्ट हो जाएगा फ्लैगशिप तरीके से, आपको कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप यहाँ पे आइए, रिफ्रेश करिए तो आपका काम बन जाएगा। ये देखिए आपका कंप्लीट वर्क करने लगेगा, आपको कोई टेंशन नहीं तो कुल मिला के सिंपल तरीके से मैंने दो चीज़ें बता दी कि किस तरीके क्यों ये एरर होता है और कैसे इसको फाइंड करके मैनुअली फिक्स कर सकते हैं। दूसरा चीज़ मैंने ये बताया कि कैसे आप जो है प्लगइन के माध्यम से इसको फिक्स कर सकते हैं। तो ये दोनों बातें रहीं, इससे शायद आपको SSL वाली सारी समस्या समाप्त हो जाएगी। इन फ्यूचर में अगर आप इस टाइप का लॉक पैड देखते हैं और इस टाइप नहीं आ रहा है तो इसमें ज़्यादा टेंशन लेने वाली बात नहीं, उसको आसानी से आप फिक्स कर सकते हैं। आई होप दोस्तों वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो लाइक कर सकते हैं और सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप नए हैं तो चैनल को। थैंक यू दोस्तों।